Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel electrical U P में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन कंडेंसर से हम डायरेक्ट मोटर को कैसे चला सकते हैं। दोस्तों दोस्तों ये दो कंडेंसर हैं और हम मोटर चलाकर दिखाएंगे, एक एच पी की भी और दो एच पी की भी। तो दोस्तों वीडियो पूरी देखें लास्ट तक। चैनल पहली बार हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो आपकी कभी भी मोटर नहीं फूकेगी जो जल जाती है, और बिना स्टार्टर के मोटर चलाकर दिखाऊंगा आपको। और दोस्तों दो गुना पानी देगी आपकी मोटर अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देख ली। करना क्या है दोस्तों, आपको एक एच पी के जो submersible के बिना स्टार्टर से चलाते हैं हम, उसके लिए कैसे कनेक्शन करते हैं। फिर दोस्तों बाद में आपको मैं दो एच पी के कनेक्शन कर कर भी दिखाऊंगा कि कैसे किए जाते हैं। दोस्तों मोटर बिल्कुल भी आपकी नहीं जलेगी। तो कनेक्शन कैसे करते हैं दोस्तों ये देख लीजिए। ये दोस्तों एक है ब्लू तार और एक है येलो और एक है रेड। तो क्या करना है हमें दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं इस तार को आप यहाँ पे कंडेंसर के तार में लगा दीजिए यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे लगा दिए हमने। पूरी जानकारी दोस्तों आपने समझ ली तो आपकी मोटर कभी भी ख़राब नहीं होगी। और बिना स्टार्टर के अगर आपके मोटर में कुछ कमी हो जाती है दोस्तों, आपकी मोटर में बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। और दोस्तों कोई भी बिजली ख़राब आती है आपकी लाइन पे तो मैं आपको एक एम सी बी भी लगाकर दिखाऊंगा इसमें कि वो कैसे ट्रिप हो जाती है। तो दोस्तों ये देख लीजिए, हमने येलो तार को इस ब्लैक तार में लगा दिया। दोनों ब्लैक हैं, कोई सा भी कोई से में लगा सकते हैं। तो हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं रेड, इस रेड को इस ब्लैक में लगा देना है दोस्तों। यहाँ पे कोई सा भी लगा दे, इसमें कोई माइनस प्लस नहीं होता है। तो हमने इसमें लगा दिया दोस्तों रेड को, इसमें लगा दिया येलो को, और ये ब्लू बचा है। और दोस्तों करना क्या है अब हमें, ये अच्छे से दोस्तों समझ लें। तो दोस्तों ये मोटर में से केबल आता है नीचे से बोरिंग में से, वो केबल होता है ये। तो दोस्तों हम उसके लिए क्या करेंगे, एक हमें ये एम सी बी ले लेनी है दोस्तों। ये कहीं भी मार्केट में आपको मिल जाएगी और ये आपको कहीं पर भी दोस्तों एक सौ तीस रुपये से और एक सौ चालीस रुपये तक मिल जाएगी। तो ये है दोस्तों बत्तीस की एम सी बी। दोस्तों ये अच्छी कंपनी की एम सी बी है और इसमें लगा लें। तो दोस्तों एक इसमें पच्चीस की भी आती है, बत्तीस की भी आती है, कई तरह की आती हैं। तो एक एच पी या दो एच पी में आपको कौन सी एम सी बी लगानी चाहिए, तो हम लगाते हैं और दोस्तों बताते हैं आपको कि कैसे ये काम करती है। तो देख लीजिए यहाँ पे दोस्तों हमने इस तार को जो है दोस्तों इस तरह से मोड़ लेना है यहाँ पे। और दोस्तों ये जो तार है हम इसमें एम सी बी में लगा देंगे दोस्तों यहाँ पे पेचकस से। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आपको पता चल पाएगा और नहीं आपको पता नहीं चल पाएगा। दोस्तों इसी में मैं आपको दो एच पी के कनेक्शन कर कर भी दिखाऊंगा। अगर आपने दो एच पी के कनेक्शन समझ लिए दोस्तों तो आप बिना स्टार्टर के कोई सी भी मोटर चला सकते हैं। तो पहले मैं आपको एक एच पी के कनेक्शन करके दिखाता हूं कि आपको डायरेक्ट मोटर कैसे चलानी है दोस्तों। तो आपको यहाँ पे एम सी बी में तार लगा लेना है कि आप दूसरी साइड लगा लें इसमें या इधर लगा लें, इसमें कोई भी बात नहीं होती है, कोई भी उल्टा सीधा नहीं होता है दोस्तों। तो इसको अच्छी तरह से टाइट कर दें दोस्तों यहाँ पे तार लगा के। और दोस्तों आपको मोटर चलाकर भी दिखाऊंगा, फिर देखिए आपकी मोटर कितना पानी देती है। मैं आपको दो एच पी की मोटर चलाकर दिखाऊंगा। दो एच पी का और एक एच पी का एक ही जैसे कनेक्शन होते हैं, पर आपने दो एच पी के कनेक्शन समझ लिए तो दोस्तों सारी मोटर आप बिना स्टार्टर के कंडेंसर से चलाना सीख जाएंगे। तो हमने इसका तार को यहाँ पर ले लिया दोस्तों। और क्या करना है हमें, और दोस्तों कोई भी आपको इस तरह का एक वायर ले लेना है। ये है दो एम एम का वायर, आप इससे ज़्यादा हैवी भी लगा सकते हैं, पर हमने ये ही लिया है दोस्तों। तो इसको अच्छा से लपेट लें दोस्तों, यहाँ पे इसको ठीक कर लें। और फिर आपको क्या करना है, इधर की साइड एम सी बी में लगा देना है यहाँ खोल के इसको। तो दोस्तों हम यहाँ से खोलते हैं इसको, फिर लगाते हैं दोस्तों हम यहाँ पे एम सी बी में। इसको अच्छी तरह से टाइट करके खींच लें दोस्तों। अगर आपने ये नहीं खींचे दोस्तों तो अच्छी तरह से, तो दोस्तों ये लूज हो जाते हैं और स्पार्किंग करने लगते हैं ये। तो दोस्तों ये देख लीजिए, हमने जो है ये एम सी बी लगा दी है, ब्लू तार लगाया है एम सी बी में यहाँ नीचे, और ये जो हमने ब्लैक तार लगाया, कैसा भी तार लगा सकते हैं आप इसमें, ये लगाया है एम सी बी के यहाँ पे ऊपर। और फिर इसको आपको चलाकर दिखाएंगे कि कैसे चलती है दोस्तों। तो पहले आपको समझा दूं मैं दोस्तों, ये केबल जो आया है ये आया है बोरिंग में से, जो मोटर में से आता है दोस्तों। ये एक इसमें ब्लू, एक इसमें येलो और एक इसमें रेड है दोस्तों। क्या करना है, रेड को जो है हमें एक कंडेंसर में लगा देना है। ये रहा कंडेंसर। और दोस्तों ये जो येलो तार है पीला, इस तार को भी कंडेंसर में लगा देना। कंडेंसर के कोई सा भी कोई से में लगा देना है ये, इसमें कोई माइनस प्लस नहीं होता है दोस्तों। और ये ब्लू तार होता है दोस्तों नीले रंग का, इसको हमें एम सी बी में लगा देना है, यहाँ पे नीचे पे या ऊपर में लगा लें इसको, इसको यहाँ पे लगा लें। इसमें कोई उल्टा सीधा नहीं होता है। कभी आप ये समझें कि उसमें उल्टा सीधा माना जाता है, इसमें कोई नहीं माना जाता उल्टा सीधा। या तो आप इस तार को यहाँ पे लगा लें, इसको यहाँ पे लगा लें, इसको यहाँ पे लगाना दें तो इसको यहाँ लगा दें दोस्तों। इसमें कोई उल्टा सीधा नहीं होता। ये होता है एक स्विच की तरह काम करता है। और दोस्तों ये जो एम सी बी है, अगर आपकी मोटर में फॉल्ट आ जाता है दोस्तों तो तब भी ये काम अच्छे से बहुत करती है दोस्तों। और जो आपके यहाँ बिजली तेज़ आ जाती है, वोल्टेज हाई आ जाते हैं, तब भी ये ट्रिप होकर गिर जाती है इस तरह से। और आपके यहाँ वोल्टेज बहुत लो है दोस्तों तो आपके यहाँ पे ये एम सी बी दोस्तों गिर जाती है। तो दोस्तों कंडेंसर कितने एम एफ डी का लगाना है दोस्तों आपको, तो दोस्तों ये देख लीजिए, ये कंडेंसर जो है पचास एम एफ डी का है। अगर आपके यहाँ पे दोस्तों एक सौ अस्सी वोल्टेज आते हैं या एक सौ अस्सी से कम आते हैं, एक सौ सत्तर वोल्टेज आते हैं, तो उसमें ये कंडेंसर लगा देंगे आप दोस्तों कम वोल्टेजों पर, तो दोस्तों आपकी मोटर जो है बहुत पानी देगी, पूरा देगी, बढ़िया देगी, बहुत अच्छे से पानी देगी। अगर आपके यहाँ पे दोस्तों दो सौ बीस से ढाई सौ वोल्टेज आते हैं तो आप छत्तीस एम एफ डी का कंडेंसर भी लगा सकते हैं। हमारे यहाँ पे वोल्टेज थोड़े कम आते हैं, एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी, तो हमने एक एच पी के लिए आपको बताए हैं ये पचास एम एफ डी का कंडेंसर। ये कहीं भी आपको दोस्तों एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपये का ये भी आपको मिल जाएगा। तो हमने एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपये की ये एम सी बी लगा लें दोस्तों आप, और दोस्तों एक सौ तीस से एक सौ चालीस रुपये का ही ये कंडेंसर भी मिल जाता है दोस्तों। इस दोनों चीज़ों को हमने क्यों लगाई है, ये स्विच का भी काम करेगी एम सी बी और ये आपकी मोटर को भी बचाएगी दोस्तों। इस बिना भी चला सकते हैं हम मोटर बिना एम सी बी के। तो करना क्या है मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं इस एम सी बी को, पहले आपको इन जो है टैप लपेट दें इन पे, और फिर आपको कौन से तार लगाने हैं दोस्तों लाइट में वो भी बताऊंगा। तो दोस्तों हमने ये जो है तार दोस्तों यहाँ से दोस्तों इसको कट कर लेते हैं दोस्तों। एक हमने ये कट कर लिया दोस्तों, और ये जो है दूसरे साइड का इसका टुकड़ा, इस टुकड़े को दोस्तों कहाँ पर लगाएंगे हम, तो दोस्तों इस टुकड़े को हमें लगाना है इस पर रेड पर। ये जो रेड आ रहा है दोस्तों कंडेंसर में लग रहा है, ये इसको लगा देना है यहाँ पे। इसको अच्छी तरह से टाइट कर लें दोस्तों, स्पार्किंग नहीं होए। तो हमने इसको टाइट कर लिया है दोस्तों। यहाँ पे एक आ रहा है दोस्तों इसमें से रेड में से, और एक आ रहा है इसमें से एम सी बी में से होके ब्लू तार में से। तो हमें एक इसमें से लगाना है ये वाला तार, और इस पे जो है हमें टेप लपेट देना है यहाँ पे।
तो आपकी मोटर चल जाएगी दोस्तों। एक एच पी के ये कनेक्शन हो चुके हैं कंप्लीट। और दोस्तों आपको इसी में ही आप दो एच पी की मोटर चलाना चाहते हैं तो क्या करना है आपको, ये आपको बहुत जानना ज़रूरी है। अगर आपने ये दो एच पी की मोटर चलाना सीख ली तो दोस्तों आपके यहाँ कोई सी भी मोटर है, कोई सी भी मोटर है दोस्तों, उसको आप कंडेंसर से चला सकते हैं टू फेस पे। वो टू फेस पे चलाना सीख जाएंगे। तो करना क्या है दोस्तों, इस तरह का एक कंडेंसर और ले लेना है आपको, इस तरह का दोस्तों, इस तरह का आप एक कंडेंसर और ले लें दोस्तों, पचास एम एफ डी का कंडेंसर ले लें इस तरह का, जैसा ये पचास एम एफ डी के कंडेंसर होते हैं। तो करना क्या है दोस्तों इसके लिए भी, इसके लिए दोस्तों यहाँ पे जो ब्लू तार देख रहे हैं आप, इसके कंडेंसर में से आ रहे हैं, एक तार को तो लगा देना है इसमें, इसका भी माइनस प्लस कुछ नहीं होता है, कोई सा भी कोई से में लगा ले। तो यहाँ पे एक कंडेंसर का तार हमने यहाँ पे लगा दिया दोस्तों, और दूसरा जो ये तार है दोस्तों रेड, जो कंडेंसर में जाता है, ये रेड तार दोस्तों यहाँ पे इस तार में लगा लें दूसरा तार भी। यहाँ पे देखिए दोस्तों, हमने दूसरे तार को भी दोस्तों इसमें कंडेंसर में इस तरह से ही लगा दिए। जैसे हमने दोस्तों एक कंडेंसर लगाया था इन तारों में, वैसे ही दूसरा भी कंडेंसर इन तारों में ऐसे ही लगा दिया है। सिंपल है दोस्तों, कोई भी कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। एक आपको कंडेंसर के तार जो लगाने हैं दोस्तों, जो पीला वाला तार है इसमें लगा देना है, और एक तार लगा देना है रेड जो तार आ रहा है। तो दूसरे कंडेंसर के भी एक फिर आपको पीले तार में लगा देना है और फिर आपको एक रेड में लगा देना है। तो लाल पीला है दोस्तों, इन लाल पीले में ही आपको कंडेंसर के तार लगाने हैं। और जो दोस्तों लाइट में लगाने हैं, हम मोटर चलाएंगे, जो ये देख रहे हैं आप, ये ब्लू तार, इस ब्लू तार को आपको लाइट में लगाना है। एम सी बी में होकर हमने तार निकाल लिए हैं और इसमें जो रेड में से एक डोरी और बांध ली है हमने यहाँ पे, और मोटर चलाकर दिखाएंगे दोस्तों। अगर आपने ये वीडियो देख ली लास्ट तक तो दोस्तों आपको बहुत कुछ पता चलेगा कि कितना पानी देती है ये मोटर। तो हम क्या काम करते हैं दोस्तों, ये जो है पीला वाला तार, इस पर टेप लपेटते हैं अच्छी तरह से, ताकि इसमें जो है दोस्तों टकराए नहीं, स्पार्किंग नहीं मारे। स्पार्किंग मारेगा तो दोस्तों अच्छा नहीं रहेगा। तो हम यहाँ पे दोस्तों टेप लपेटते हैं। ये देखिए हमने इस पे जो है पीले वाले पे तार लपेट दिया। अब हम रेड पे भी इस पे टेप लपेटे देते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये दो हमने कंडेंसर लगा दिए हैं यहाँ पे।
और एक तार ये और एक ये हम लाइट में लगा कर देखते हैं और फिर मोटर आपको दिखाते हैं कि कितना पानी देती है। तो हम इससे इस टाइम दो एच पी की मोटर चलाएंगे क्योंकि हमने दो कंडेंसर लगाए हैं। तो दो कंडेंसरों से दो एच पी की मोटर चलती है और एक कंडेंसर से एक एच पी की मोटर चल सकती है। तो दोस्तों इन कनेक्शनों को देखकर आप किसी भी कंडेंसर की मोटर के कनेक्शन कर सकते हैं और एक एच पी से पाँच एच पी तक भी आराम से कर सकते हैं। तो कंडेंसर लगाने का यही सिस्टम होता है सब, जैसे मैंने आपको बताया। तो मोटर चलाकर दिखाते हैं दोस्तों एम सी बी से। तो ये दोस्तों कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे, और इस तार को हम यहाँ पे इस तरह से बांध देंगे। तो ये दोस्तों आप इनको किसी भी पॉलीथीन में भी कर सकते हैं धूप वूप से बचाने के लिए, और किसी डिब्बे में भी आप कर सकते हैं और ऐसे भी रख सकते हैं। तो हम चलाकर दिखाते हैं इन तारों को लगाकर। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कंडेंसर लगा दिए हैं इस जगह पर, और अब हम आपको तार लगाकर दिखाते हैं। ये देख लीजिए दोनों कंडेंसर लग रहे हैं यहाँ पे, और हमने ये एम सी बी लगा रखी है। तो हम चलाकर दिखाते हैं दोस्तों इन तारों को लगाकर दोनों को। इस तार को हमने यहाँ पे लगा दिया दोस्तों, और एक तार हमने यहाँ पे लगा दिया दोस्तों। दोनों तार लग चुके हैं। और अब हम क्या काम करते हैं दोस्तों कि ये जो है एम सी बी, इसको हम ऑन करते हैं और फिर आपको मोटर को चलाकर दिखाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और फिर आपको मोटर का पानी दिखाते हैं। इसको ऑन करते हैं और मोटर चलाते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे चालू हो चुका है और पानी दिखाते हैं आपको। फिर आप इसको ऑन करते हैं और मोटर चलाते हैं। तो यहाँ पे पानी देख लीजिए, ये मोटर कितना पानी दे रही है देख लीजिए। दो एच पी की मोटर है और ये सवा इंची का पाइप है और पानी बहुत अच्छे से उठा रही है। तो दोस्तों ये ट्रिप होने पर ये खुद ही गिर जाती है। तो दोस्तों यही थी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी अपनी मोटर को दोस्तों डायरेक्ट चलाना चाहते हैं तो दोस्तों इस तरह से चला सकते हैं, एक एच पी से और पाँच एच पी तक मोटर कभी नहीं चलेगी अगर आपने ये वीडियो लास्ट तक देख ली होगी तो। तो दोस्तों यही थी आज की जानकारी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।